दगी भर खुश रहना चाहते हो तो खुद को ऐसा बना लो कि कोई आपके साथ हो या ना हो लेकिन आपको इस बात का कोई दुख नहीं होना चाहिए जंगी की हकीकत को बस इतना ही जाना है दर्द में अखेली है और खुशी में सारा जावाना है लोग कहते हैं कि जब कोई अपना दूर चला जाता है तब बहुत तकलीफ होती है पर ज़्यादा तकलीफ तो तब होती है जब कोई अपना पासोगर भी दूरिया पना लेता है जैसे जैसे उम्र बढ़ने लगती है वैसे आपको एहसास भी होने लगता है कि आपने अपनी जिन्दगी में उन लोगों को व्यर्थे महत्व दिया जिनका आपके जीवन में कोई योगदान नहीं था समय से जादा सिर्फ उन्हीं रिष्टों की कदर करो जिन्दगी बहुत छोटी है इसलिए किसे इनसान का पीछा करने से कई जुदा बैतर है कि आप अपने सपनों को पूरा करें सही रास्ते पर चलना थोड़ा मुश्किल जरूर है पर उस रास्ते पर आपको कोई नहीं गिरा सकता मतलब की आप सब समझते हैं लेकिन बात का मतलब कोई नहीं समझता कभी बरोसी भी घर का हिस्सा हुआ करते थे लेकिन आज एक ही घर में नजाने कितने परोसी है गिरते गिरते हैं बच्चा चलने लगता है डूपते दूपते हैं इंसान तैरने लगता है चोट से घवरा कर कभी पीछे मत अठना क्योंकि चोट खाकर ही इंसान समहलने लगता है असफलता पर लाखो ताने आएंगे परन्तो निरास मत होना हतास मत होना क्योंकि यह वाई समय है जि वो आपको हालातों के सामने छुकना सिखाएगा, इसलिए गधों का नहीं, सेरों का संकरना सिखो, क्रोध हमेशा मुर्खता से सुरू होता है, और हमेशा पस्चापात पे खत्म होता है, आपको आज की मेहनत आपकी कल की सपनों की चावी है, एक ऐसा लक्ष निधारित करी, जो आपको सुबा विस्तर से जल्दी उटने पर मजबूर कर दे, घमन बता देता है, कि पैसा कितना है, संसकार बता देता है, परिवार कैसा है, बोली बता देती है, कि इंसान कैसा है, बहस बता देती है, ग्यान कैसा है, नजरे बता देती है, सूरत कैसी है, और इस पर्स बता देता है कि नियत कैसी है, कदर करदार की होती है वरना कद में तो साया भी इंसान से बड़ा होता है, आज तकलीफ बरी है लेकिन कल काम्यावी भी आपको बरी ही मिलेगा, हर बहाने को अपनी जेब में डाल लो, सिर्प इस बात को ध्यान में रखो, कि मैं कर सकता हूं, ज बस सही साबित होने में वक्त लगता है एक साल लगातार फोकस और जीत और मेहनत आपको जिन्दगी में दूसरों से पांस साल आगे लेकर जाएगी दोस्ती और महबत में फर्क सिर्फ इतना है कि बर्सों बात मिलने पर भी महबत नजर चुरा लेती है और दोस्ती सीने से लगा लेती है कभी कभी किसी सहर के बारे में हम केवल इतना जानते है कि वहाँ एक सक्स रहता है जिसे हम प्यार करते है कई बार भगवान हमारे रिष्टे खुद तोर देता है ताकि कोई हमारे जिन्दगी ना खराब कर सके उमीद मत छोड़ना कल का दिन आज से बहतर होगा जिन्दगी में उस लेवल तक पहुच जाओ कि लोग आपको खोकर कोई जिन्दगी पचता है जिन्दगी भी एक ऐसी अजीव हो गई है उस दिखना उस होने से जादा जरूरी हो गया है जिस्मों की चाहत ने इसको बदमाम कर दिया वरना इसक तो आज भी राधा और स्याम को ढूड़नता है जो मेहनत करता है वही नाम करता है वरना हर कोई अपने परिवार के पैसों से अराम करता है कुछ भी नया करने में संकोश मत करो ये मत सोचो की हार होगी हार तो कभी नहीं होती यहां तो जीत मिलेगी या सीख मिलेगी कपरे और चेहरे अक्सर जोट बोलती है इंसान की असलियत तो वक्त बताता है खाली वक्त में तो हर कोई बात कर लेता है प्यार तो तब होता है जब कोई आपसे बात करने के लिए अपना सारा वक्त खाली कर दे गलत वर तीसरा इंसान नहीं जो तुम से बात करता है गलत तुम हो जो तुसे बात करने का मौका देती हो जिंदगी बहुत लंबी है लेकिन वक्त सिर्थ एक दिन का है और वो है आज का सपलता की चावी कभी तयार रही मिलती इसके लिए मेहनत का होनज चाहिए मुस्कुराने की आदत तो डालो मुस्किलों को हराना असान हो जाएगा जब प्रॉबलम ते ध्यान लगाओगे तो गोल दिखना बंद हो जाएगा जब गोल्स पर ध्यान लगाओगे तो प्रॉबलम तिखना बंद हो जाएगी काम करने से पहले सूचना बद्धि मानी है काम करते हुए सूचना सतकता होती है और काम करने के बाद सूचना मुर्खता होती है सकून इस तुनिया की सबसे महगी चीज है इसलिए सस्ते लोगों के पीछे इसे कभी मत गवाना किसी के ना होने का एसास सभी को होता है लेकिन किसी के मौजूद्गी की कदर किसी को नहीं होती बस अपनी आदतों से ही आदमी वरना सही गलत की समझ हर किसी को होती है इस वर जिने उचाई पर पहुचाना चाहते हैं, उन्हें सबसे ज़्यादा तकलीफ देते हैं, ताकि तकलीफ से लड़ते लड़ती वो एक दिर मंजिल पर पहुच जाए, लोग आपको नहीं, आपके अच्छे वक्त को एहमियत देते हैं, उस सुक का द्याग कर देना चाहि जो किसी और के दुख का कारण बनता हूँ, कोई अपने जिन्दगी में बहुत अकेला है, और कोई अपने जिन्दगी में अकेला ही बहुत है, कौन देता है उम्रवर का सहारा जनाप, लोग तो जनाजे में भी कंधे पदलते रहते हैं, और बाहर की भीर से ज्यादा खतरन अखोता है भीतर काखेलापन इसके में एहसान नहीं होता हक होता है जनाफ सोचो तो आप बिलकुल अखेले हो और अगर ठेक से सोचो तो यही सच है रिस्ता भले ही कोई भी हो लेकिन रिस्ता मजबूर नहीं मजबूत होना चाहिए कभी मौका मिला तो हम किसमस्ते जरूर सिकायत करेंगे कि क्यों छोड़ जाते हैं वो लोग जिने हम तूट कर चाहते हैं महबत में बराबरी नहीं कि जाती महबूक को हमेशा अपने से बेहतर माना जाता है इतनी बेरुखी आकर किसलिए तुमको खुषते ज़्यादा चाहा या किसलिए सुख में चौ मिले दुख में मिले ना एक साथ कश्ट में जू रहे वही मित रहने जब सबरे आ जाए तो चाहे कुछ भी छिन जाए आपकी जिन्दगे से आपको कोई फर्क नहीं परेगा मुझे सिर्फ एक ही इंसान से मतलब था और अफसोस वो भी मतलबी निकला इंसान उसी के लिए रोता है जिसके लिए दिल में कुछ महसूस करता है तुमी से रूट कर तुमी को सूचती रहना मुझे तो ठीक से नराज होना भी नहीं आता तुम्हे पसंद तो सब करेंगे पर तब जब तुम्हे उन्हें जरूरत होगी कुछ पाना है तो खुद पर भरोसा रखो सहारे कितने भी सच्छे और अच्छे हो लेकिन एक दिन साथ छोड़ ही जाते है काम्याब होने के लिए अकेले ही आगे बढ़ना परता है लोग तो पीछे दव आते हैं जब आप काम्याब हो जाते हैं मेहनत कितनी करो कि किसमत भी तुम्हारा साथ तेने पर मजबूर हो जाए बुरे वक्त में आपसे कोई इसनेह करने वाला हो तो वही आपका सच्छा मित्र होता है जिन्दगी में कुछ कछिन फैसले लेने परते हैं और यही फैसले एक दिन आपकी पूरी जिन्दगी बदल देते हैं अपने भावनाओं को कंट्रोल करना सीखो क्योंकि हमारे जिन्दगी के अधिकतर दुखे हमें अपनी भावनाओं में बहने की वज़ा से ही मिलते हैं बार-बार असफल होने पर भी उस सालाक होना यही आपकी सबसे बरी सफलता है हम सोचते थे कि जिन्दगी बदलने में बहुत समय लगेगा पर क्या पता था कि बदलता हुआ समय जिन्दगी ही बदल देगा दोस्तो यदि आपको वीडियो से वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट बॉक्स में उन्मस्तिवाली को और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तो